लाइव न्यूज खबर तो पक्की है नमस्कार मैं संबक मार आप देखें लाइव 24 में मेरे साथ बीजेपी के परवक्ता हैं रित्यस सी हैं हम बीजेपी करदाले में हैं अभी गारी में बैठ करके इंट्रिवू ले रहें लेकिन बीजेपी करदाले के कंपर्स में हैं अभी सब्सक्राइब लगा रहे हैं क्या उस इस आरोप से आपके पार्टी के छवी पर कुछ असर होने वाला है कि देखिए ऐसे आरोपों से किसी की छवी पर असर नहीं पड़ता क्योंकि ऐसे आरोप लगाने वाले व्यक्ति मनगढंत कहानिया कहते हैं कि सीट जितनी उतने एक बार अगर गठवधन में हैं सीटों का सेरिंग हुआ जितनी सीटे मिलेगी उतने ही प्रत्यासिया अगर एक सीट पर पांच दावेदार हो तो बाकि चार आरोप लगा दें कि नहीं सीट बेच दिया है तो इंजिनियर रविंदर सिंग जो है उनको मै जानता भी हो और उनके पास कोई वीडियो रिकॉर्डिंग है क्या टिकट बेचने का यह बाते निराधार हैं अगर है तो उनको लाएं वो साक्ष के तोर पर उनके पास अजादी है मूह से बोलने की कुछ भी बोल देना वो बोल दिये हैं तो ऐसी बाते निराधार है और तो पर किसी किछ अबी पर अशन नहीं पढ़ता और भातित जनता पार्टी पर तो और नहीं पढ़ने वाला है क्योंकि जन्ता मोदी जी से प्रभावित है अब उसको बताने कि आप सकता नहीं है तुरे दूसरा सवाल इस पर आते हैं कि आपके पार्टी के ऊपर यह में और लोगों की बात नहीं जानता अपनी बात जानता हूँ अपने बात बाद करके चलती है कि अपने जिनका नाम लिए सन्वाज हुसेंट साब को वाजबभी जी के गौणर्मेंट में भी बहुत कम उम्र के मंत्री बने थे तबसे आज तक पार्टी पिया पहले उनका कद बहुत बढ़ा है यह कहना निराधार होगा कि उनको मुस्लिम समझकर नहीं दिया गया बहुत सारे लोगों को टिकर नहीं दिया गया तो मुस्लीब नहीं है इसलिए उनकी चर्चाप नहीं किये लेकिन हो सकता है पार्टी उनको और भी बड़ी किसी जिम्मेदारी के लिए रखी हो क्योंकि भाजपाद सबका एड़्जेस्मेंट करके चलती है इसलिए प्रोप लगा सकते हैं किसी जाति धर्म संप्रदाय के अधार पर वो करती है इसा कुछ नहीं है लेकिन जहां जिस प्रकार का बैलेंस प्रकार के प्रत्यासी कि आवर सकता है वहां पर वहां दिया जाता है आपका स्लोगन चलना है बिहार में 40 के पार और इंडिये का पूर है क्योंकि वो लोग जितने दीन रूल ओभर किये उसमें जनता को सुषन और भय के अलावा कुछ नहीं दिये हम लोग का लेट जीवन में पढ़ते थे जब केंदर की में कॉंग्रेस की सरकार होती थी तो हम लोगों को पुस्तकों में पढ़ाया जाता था कि एटम बम गिर पाकिस्तान और आज हमारे देश का एक बच्चा भी पाकिस्तान से डगने को तयार नहीं है यह है हमारे मुदी सरकार की पहचान चले लाज स्वाल यह है कि इस वार सुसील मुदी जी ट्विट कि हैं कि हम अस्वस्त होने के कारण बिहार के कंपेंड नहीं कर पाएंगे क्य क्योंकि अभी बिहार भाजपा में सबसे वरिष नेता और सबसे जानकार नेता के रूप में उनको जाना जाता है उनका मार दर्शन काफी है उनका रहना तो और बहुत बड़ी बात है अगर वो कैंसर से अभी कैंसर का इलाज चल रहा है उनका स्वस्ता के कारण वो सामिल नहीं होंगे तो उनकी कमी बहुत खलेगी और उनका रहना आनिवारे हैं हम तो प्रहुत से प्राटना करेंगे कि यथा स्विग्र वह स्वस्थ हो जाएं और अपना खुड़ा साफी समय अगर पाट्री को देते हैं चुनाओं में वह बहुत बड़ी बात होगी तो आपने सब्सक्राइब करें और अगर उनका श्वस्थ हो जाती है और पुरे भारत में मुस्लिम की बात करें तो इनोंने कहा कि सबके साथ हम लोग काम करते हैं पार्टी उनकी लिए अच्छे जगह बना कर रखेंगे तो आप देखें चुनावी रिजल चुनावी रिजल चार पासा चलेगा कि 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 चालीस और चार सो कितना दावा सही ठाड़ता है मैं संभु कुमार कामरावनिया सुधर्मा के साथ पटना अगर मैं चाहें को लाइक एक सब्सक्राइब नहीं कि तो लाइक एक सब्सक्राइब पर थेंकर सूमच